अस्सलाम दोस्तों, आज के वीडियो बहुत ही खास होने वाला है। आज के वीडियो में दोस्तों बात करने वाले हैं क्या DHT की वजह से जो बाल झड़ रहा है, DHT वजह से जो बालनेस होता है वो किसी दवाई से, किसी तेल से, किसी लोशन से ठीक हो सकता है या नहीं हो सकता है? क्या किसी दवाई से DHT को ब्लॉक किया जा सकता है? क्या जेनेटिक बालनेस जिसको स्टार्ट हो गया है उसे गंजा होने से, उसे बाल होने से कोई नहीं रोक सकता है? आखिर क्या करना चाहिए, क्या उपाय है जिनका बाल झड़ रहा है या फिर बाल पूरा झड़ चुका है, आज के इस वीडियो में जानेंगे। इसलिए आप लोगों से छोटा सा रिक्वेस्ट है, इस वीडियो का पूरा देखिए। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। DHT का मतलब होता है डिहाइड्रोटेस्टोस्टेरोन हार्मोन, और जो कि ये मर्द के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट जो हार्मोन होता है उसका नाम है टेस्टोस्टेरोन हार्मोन, और ये टेस्टिस में उत्पन्न होता है। वही टेस्टोस्टेरोन हार्मोन जब 5 अल्फा रिडक्टेस एंजाइम से कंबाइन होता है, मिक्स होता है, तो क्या बनता है, डिहाइड्रोटेस्टोस्टेरोन हार्मोन। और जो है कि जेनेटिक वजह से, जीन के खराबी की वजह से किसी किसी में ये DHT ज़्यादा बनता है, और ये DHT ज़्यादा बनने की वजह से सबसे पहला जो ये असर करता है ये बालों का फोलिकल्स पे असर करता है। और जो है कि ये सिर्फ हमारा मेल पैटर्न जो बाल होता है, ये ऊपर का जो बाल होता है, इस बाल पे ये DHT असर करता है, और यहाँ का बाल, यहाँ का जो फोलिकल्स होता है वो DHT receptors हो जाता है। जेनेटिक डिसऑर्डर के वजह से, जेनेटिक खराबी की वजह से कुछ लोगों में जो है कि ये DHT high होने लगता है, और वो क्या करता है, DHT बालों का जो फोलिकल्स होता है वहाँ पे जमा होने लगता है, बालों का फोलिकल्स वो सेंसिटिव हो जाता है, DHT रिसेप्टिंग करने लगता है, और जिसके वजह से क्या होता है कि ब्लड सप्लाई कम होने लगता है और बालों को न्यूट्रिएंट्स कम मिलने लगता है, जिसके वजह से बाल जो है कि झड़ना शुरू हो जाता है। बाल को न्यूट्रिएंट्स नहीं मिलने की वजह से बाल जो कि पतला होने लगता है, बाल झड़ने लगता है। अब सवाल है कि क्या इस DHT को किसी दवाई से कंट्रोल नहीं किया जा सकता? कुछ टाइम पहले हम लोग जो कि न्यू हेयर लोशन इस्तेमाल करते थे, मैं भी काफ़ी न्यू हेयर लोशन इस्तेमाल किया हूँ, और वो न्यू हेयर लोशन क्या करता था कि हमारा जो ये 5 अल्फा रिडक्टेस एंजाइम जो होता है उस एंजाइम को ब्लॉक कर देता था, DHT बनना कम हो जाता था और DHT नहीं बनता था, जिसके वजह से क्या होता था कि बालों का जो फोलिकल्स है वो धीरे धीरे खुलने लगता था और जो कि ब्लड सप्लाई बढ़ जाता था, और धीरे धीरे बालों को न्यूट्रिएंट्स भी मिलता था और बाल धीरे धीरे ग्रो होता था। मगर इसमें भी प्रॉब्लम क्या हुआ कि ये 5 महीना, 6 महीना, 7 महीना से लेकर के 1 साल तक जो कि ये एंजाइम को बंद करने में, ब्लॉक करने में कारगर होता था। उसके बाद जो कि धीरे धीरे वो भी असर करना कम कर देता था, जिसके वजह से काफ़ी सारा लोग जो लोग न्यू हेयर लोशन का इस्तेमाल कर रहे थे या फिर कर रहे हैं, 6 महीना साल भर तक रिजल्ट अच्छा आता है, और उसके बाद जो कि धीरे धीरे फिर से वो बाल जो कि शेडिंग फेज में जाने लगता है, बाल धीरे धीरे फिर से थिन होने लगता है और जो कि पहले के कंडीशन में पहुंच जाता है, बाल पतला होकर के झड़ने लगता है। यानी कि ये भी जो कि परमानेंट सॉल्यूशन नहीं है, कुछ टाइम तक जो कि ये DHT को ब्लॉक कर पाता है, उस एंजाइम को रोक पाता है, बाद में वो नहीं रोक पाता है।
दूसरा उपाय है मिनोक्सिडिल और ये डर्मा रोलर। ये दोनों का काम क्या होता है कि बालों का जो फोलिकल्स है वहाँ पे क्या होता है, ब्लड सर्कुलेशन को इम्प्रूव करना। और मिनोक्सिडिल क्या करता है, वहाँ पे ब्लड सर्कुलेशन को इम्प्रूव कर देता है, ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ा देता है। बालों का जड़ के ऊपर हम लोग जब इसको ऊपर में स्प्रे करते हैं तो उस जगह पे क्या होता है कि बालों का जड़ के पास ब्लड सर्कुलेशन बढ़ जाता है और ब्लड सर्कुलेशन जैसे बढ़ता है तो बालों को न्यूट्रिएंट्स मिलने लगता है और बाल जो कि धीरे धीरे ग्रो होने लगता है। मगर जिन लोगों का जो है कि बाल काफ़ी ज़्यादा झड़ चुका है, बिल्कुल जो है कि 5, 6, 7 ग्रेड का बालनेस हो गया है और वहाँ पे फोलिकल भी उतना मौजूद नहीं है और फोलिकल है भी तो बहुत पतला है, काफ़ी पतला है, यानी कि ऑलमोस्ट वहाँ का जो फोलिकल्स का जो होल होता है जिससे ब्लड सप्लाई होता है, न्यूट्रिएंट्स मिलता है बालों को, वो ऑलमोस्ट DHT की वजह से बंद हो चुका है, पोर्स बंद हो चुका है। तो वहाँ पे ये डर्मा रोलर और मिनोक्सिडिल भी असर नहीं कर पाता है, कुछ खास फ़ायदा नहीं कर पाता है। इसलिए जो लोग का 5, 6, 7 ग्रेड का बालनेस हो चुका है, बाल काफ़ी झड़ चुका है, बाल काफ़ी पतला हो चुका है, वो लोग अगर जितना भी डर्मा रोलर और मिनोक्सिडिल का इस्तेमाल करेंगे तो उन लोगों को उतना असर नहीं होने वाला, फ़ायदा नहीं मिलने वाला है। यदि DHT की वजह से दोस्तों पूरा बालनेस हो चुका है, DHT की वजह से पूरा जो है कि सरगंजा हो चुका है, टकला हो चुका है, तो उसका एक ही उपाय जो है कि अभी के डेट में सक्सेसफुल है, वो है ट्रांसप्लांट। अगर आपका जो है कि hair का जो कि डोनर एरिया अगर स्ट्रोंग है, डोनर एरिया मतलब पीछे का बाल अगर काफ़ी अच्छा है, घना है, मजबूत है, मोटा है, और आपका जो कि 5 ग्रेड का बालनेस हो चुका है, 6 ग्रेड का बालनेस हो चुका है, तो आप जो है कि किसी भी अच्छा क्लिनिक में जा कर के देख सकते हैं, वहाँ पे आप जो है कंसल्ट कर सकते हैं और जो है कि आपका ये आगे के एरिया सही से कवर हो पाएगा या नहीं हो पाएगा। सही से अगर हो पाएगा, आपका डोनर सफिशिएंट है, अगर आपका बियर्ड में सही से बाल है और जो कि पीछे आपका डोनर एरिया में अच्छा खासा बाल है, तो आप आराम से जो कि ट्रांसप्लांट करा सकते हैं। इधर उधर का तेल वगैरह ये वो लगाने से, लोशन वगैरह लगाने से जो कि ये लोग टेम्प्रोरी आपको जो कि बाल का ग्रोथ कर सकता है, थोड़ा बहुत कर सकता है, वो भी उतना ज़्यादा नहीं कर सकता है। और आखिरी उपाय जो है कि ट्रांसप्लांट ही बच जाता है और ट्रांसप्लांट का बाल जो है कि टिकता भी है और काफ़ी लंबा टाइम तक रहता भी है। अगर आपके लिए बाल ज़्यादा इम्पोर्टेंट है तो आप जो कि ट्रांसप्लांट करा सकते हैं अगर आपका पूरा बाल झड़ चुका है। उम्मीद करता हूँ ये जानकारी आप लोगों को पसंद आएगा। ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़, गुड बाय, टेक केयर।